Hello viewers, welcome to the Super Woman Academy. और आज से हम अपने clothing and textile की सीरीज़ को शुरुआत करेंगे, जिसमें हमारा सबसे पहले टॉपिक होगा Introduction ऑफ Textile. अब यदि हम Textile की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे दिमाग में तीन टर्म्स आती हैं, जो कि फाइबर, यार्न और फैब्रिक है। फाइबर मीन्स रेशा। Here you can see that fibre means रेशा, मतलब कि हम फाइबर को हिंदी में रेशा बोलेंगे। अब जो रेशा, ये फाइबर है, ये सबसे छोटी इकाई है किसकी? एक कपड़े की। ठीक है, fibre basic element of a textile. Fibre रेशा सबसे छोटी इकाई है कपड़े की। फिर next term was, next term is yarn means धागा, produced by spinning of the fibres. जब हम, हम हमें रेशा प्राप्त हो जाता है, उसके बाद हम रेशे से धागा बनाते हैं। अब जो हमारे रेशे होते हैं, छोटे-छोटे रेशे होते हैं, उन, उनको हम स्पिनिंग करते हैं, मतलब कि कता, उनसे हम कताई करते हैं। कताई करने, करके हम क्या बनाते हैं, अपना यार्न, मतलब कि धागा बनाएँगे। ठीक है, फिर हमारा आता है फैब्रिक। अब हमने पहले हमें रेशा मिला, रेशे से हमने अपना धागा बनाया, धागे से अब हम अपना फैब्रिक बना रहे हैं। फैब्रिक मतलब कपड़ा। ठीक है, फैब्रिक कैसे बनेगा? Produced by weaving, knitting, crocheting, knotting और बाय प्रेसिंग द फाइबर। अब हम हमारे, हम अपने फैब्रिक को कित-, कितने तरीकों से बना सकते हैं? बुनाई से, निटिंग मेथड से, क्रोशिया मेथड से, नोटिंग मेथड से हम क्या है, धागे से एक फैब्रिक बनाएँगे, मतलब एक कपड़ा तैयार कर लेंगे। अभी हमने तीन टर्म्स के बारे में पढ़ा है। फाइबर मतलब रेशा, जो कि सबसे छोटी इकाई है किसी कपड़े की। फिर हमारा आता है यार्न, जो कि है हमारा धागा, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं धागा। अब इस यार्न से, यार्न से हम क्या बना रहे हैं, अपने एक फैब्रिक को तैयार कर रहे हैं। अब फैब्रिक तैयार होने के बाद वो Textile इंडस्ट्रीज़ में जाएगा, वहाँ पर उससे अलग-अलग clothing डिज़ाइंस या पैटर्न से जो है अलग-अलग सब्सटेंस बनाए जाते हैं। अब हम पढ़ेंगे Textile के बारे में। Textile है, Textile क्या है? The word textile has been taken from the word texture.
जो ये Textile शब्द है वो कहाँ से लिया गया है? वो टेक्सटियर शब्द से लिया गया है, जिसका मतलब है वुवन। ठीक है, Textile, the word textile has been taken from the word textile meaning woven. Next, अब हम पढ़ेंगे फाइबर के बारे में। अभी तो हमने फाइबर के बारे में सिर्फ एक लाइन में सिर्फ एक हम बोल सकते हैं कि एक छोटी सी हमने अपने दिमाग में, अ, उसकी पिक्चर बनाई है कि जो सबसे छोटी इकाई होती है किसी कपड़े की वो हमारा फाइबर कहलाता है। लेकिन अब हम इसको वेल डेफिन-, डिफाइन, डेफिनेशन के साथ उसको थोड़ा सा और अच्छे से जानने की कोशिश करेंगे। जैसे हमारा फाइबर आता है, it is defined as thin, fine and hair like substance. जो हमारा फाइबर होता है वो बहुत ही पतला और फाइन होता है, जैसे कि हमारे सिर के बाल होते हैं, जैसे हमारे हेयर्स होते हैं, उनकी तरह वो उतना ही थिन और फाइन होता है। अब जो फाइबर होता है वो हमारा नेचुरल भी होता है और मैन्युफैक्चर्ड भी होता है। ये इसमें का मतलब है कि जो भाई हमारा फाइबर होता है वो हमें नेचुरली भी ऑब्टेन होता है, हम उसे नेचुरली नेचर से भी प्राप्त कर सकते हैं और मैन्युफैक्चर्ड भी होता है, हम उसको खुद भी बना सकते हैं। जैसे कि हमारा नाइलॉन सिक्स हो गया, नाइलॉन सिक्स सिक्स हो गया, इन ऐसे Fibres को जो है हम अपने केमिकल्स के द्वारा बनाते हैं। विद अब हमारे जो Fibres होते हैं उनकी जो हाई लेंथ होती है, यदि हम अपने फाइबर को Textile इंडस्ट्रीज़ के लिए चूज़ कर रहे हैं तो उसके कुछ प्रॉपर्टीज़ मतलब गुण होते हैं, जैसे कि उसकी लेंथ का high length to width ratio, उनकी जो लेंथ होनी चाहिए वो हाई हाई होनी चाहिए और उनका जो विड्थ का रेशो होता है, जो उन, उन मतलब कि हमारी जो इंडस्ट्रीज़ है Textile इंडस्ट्रीज़, तो उन्होंने अपना जो उनका डायमीटर सेटअप किया होता है उसके अकॉर्डिंग उनका वो विड्थ रेशो होनी चाहिए। एंड विद अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज़, और जो उन्हें उनके अंदर जो गुण पाए जाते हैं ये कपड़े बनाने के लिए जो अनिवार्य एसेंशियल होते हैं वो सारे गुण उस फाइबर के अंदर होने चाहिए। For being processed into a fabric, किसी फाइब्रिक में फैब्रिक में टर्न आउट करने के लिए उस फाइबर को यदि हम फैब्रिक में बना रहे हैं तो उसमें वह सारे गुण होने चाहिए। अब हम बात करेंगे अपने यार्न की।
यार्न मीन्स धागा। अब a textile yarn is a continuous strand of staple और फिलामेंट Fibres. क्या बोला गया है कि अ Textile yarn, जो हमारा Textile के लिए यूज़ होने वाला धागा होगा वो कॉन्टिन्यूस स्ट्रैंड होगा। क्या आपने कभी देखा है जो हमारे धागा होता है वो एंड पॉइंट, मतलब कि स्टार्टिंग पॉइंट से लेके और एंड पॉइंट तक उसकी जो पैटर्न होती है, उसका जो डिज़ाइन होता है वो बिल्कुल सेम होता है। तो इन्होंने यही बोला है, a textile yarn is a continuous strand. ये एक कॉन्टिन्यूस फॉर्मेशन में होता है of continuous strand of staple और फिलामेंट Fibres. मतलब ये कॉन्टिन्यूस स्ट्रैंड तो है, लेकिन इसमें दो तरीके के Fibres इस्तेमाल किए गए हैं। एक तो है हमारा स्टेपल फाइबर, दूसरा है हमारा फिलामेंट फाइबर, जो कि अरेंज किया जाता है, उनको जो है अरेंज किया जाता है सुटेबल फॉर वीविंग, निटिंग और other form of fabric assembly. क्या है, जो हमारा Textile yarn होता है वो कॉन्टिन्यूस स्ट्रैंड होता है, कॉन्टिन्यूस स्ट्रैंड ऑफ स्टेपल और फिलामेंट फाइबर, जो कि अरेंज किया जाता है सुटेबल फॉर, ऐसे अरेंज किया जाता है ताकि उससे हम इजीली वीविंग कर सकें, बुनाई कर सकें, निटिंग कर सकें, फैब्रिक को हम ऐसे असेंबल कर सकें। ठीक है, अब हमने इसमें दो चीज़ नई हमारे लिए आई है, वो है एक तो है स्टेपल और एक फिलामेंट। अब स्टेपल क्या होता है, जो फाइबर नेचुरली हमें छोटे-छोटे मिलते हैं, जैसे कि हम स्टेपल फाइबर की बात करें तो हमारा कॉटन हो गया। अब जो हमारा कॉटन फाइबर होता है, क्या आपने कभी कॉटन बॉल्स देखी हैं? जो फिर कॉटन बॉल्स होती हैं उनके जो लेंथ होती है, कॉटन के फाइबर की जो लेंथ होती है वो बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं होती है, तो इसलिए वो हमारा स्टेपल फाइबर के अंडर काउंट होता है। ठीक है, फिर हमारा आता है फिलामेंट फाइबर। फिलामेंट फाइबर क्या होता है, वह फाइबर जो नेचुरली बड़े होते हैं, जैसे कि हमारा सिल्क, नेचुरल सिल्क जो हो गया वो हमारा नेचुरल फाइबर होता है, नेचुरल फाइबर है। वैसे कॉटन भी हमारा नेचुरल फाइबर है, बट लेकिन हम बोलेंगे कि जो सिल्क है वो हमारा फिलामेंट फाइबर है, क्योंकि वो लेंथ वाइज बहुत लंबे होते हैं, उनकी लेंथ जो है नेचुरली बहुत लंबी होती है। और यदि हम स्टेपल फाइबर की बात करें तो हमारा जो कॉटन का Fibres होते हैं कॉटन के, वो हमारे जो है नेचुरली ही छोटे हमें प्राप्त, लेंथ में छोटे ही प्राप्त होते हैं।
अब next term was fabric. A fabric is produced from a yarn by performing mechanical operations as interlacing, interlooping or intermeshing process. At this stage, the fabric is referred as a grey cloth. अब हमने अपना सबसे पहले जो है आ, हमारे पास फाइबर था, रेशा था, रेशे से हमने अपना जो है धागा बनाया, ठीक है। अब उस धागे से हम अपना फैब्रिक बनाएँगे। क्या बनाएँगे? फैब्रिक। फैब्रिक कपड़ा तैयार करेंगे। A fabric is produced from a yarn. किस किससे? यार्न से हम अपने फैब्रिक को बनाएँगे बाय परफॉर्मिंग मैकेनिकल ऑपरेशंस। कुछ ना कुछ हम उन पर जो है कुछ टेक्निक्स का इस्तेमाल कर कर धागे से हम अपने कपड़े को बनाएँगे। वो टेक्निक कौन कौन सी है भाई? हमारी इंटरलेसिंग है, इंटरलूपिंग है और इंटरमेशिंग प्रोसेस है। और इस समय पर जो कपड़ा तैयार होता है उसको हम ग्रे क्लॉथ बोलते हैं। ग्रे क्लॉथ। अब हम जो हमने टेक्निक्स का नाम लिया है इंटरलेसिंग, इंटरलूपिंग और इंटरमेशिंग प्रोसेस। पहले हम देखते हैं इंटरलेसिंग क्या होता है। इंटरलेसिंग के हम अंदर हमारा वीविंग आता है। देखो जैसे हम अपना एक धागे के जो धागे का एक स्ट्रैंड होगा उसको हम लेंथ वाइज ऐसे अरेंज कर लेंगे, ठीक है। और फिर हम उसको जो ये ब्रिड वाइज होता है हम उनको ऐसे रखेंगे, मतलब हमारा एक बारी जो जो यहाँ वाला रो एंड कॉलम्स में हम इनको अरेंज कर रहे हैं, तो हम इस फॉर्मेशन के अंदर अपने जो धागा है उसको अरेंज करेंगे और उनको फिर हम जो है प्रेसिंग प्रेस करते रहते हैं एक दूसरे की तरफ, मतलब कि उनको ज़्यादा अटैच करते रहते हैं, जिससे जिससे हमारा जो कपड़ा है वो तैयार होता रहता है। जितना हम उनके बीच में गैप कम रखेंगे, मतलब उसको टाइटली पैक करके रखेंगे अपने धागे को, तो हमारा जो फैब्रिक है वो उतना ही स्ट्रॉन्ग और फाइन दिखेगा। यदि हम उनके बीच में गैप रखेंगे तो हमारा फाइबर सॉरी क्लॉथ जो होगा वो हमारा वो हमारा बहुत ही ज़्यादा पतला और स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा वीक फाइ वीक क्लॉथ होगा। फिर हम इंटरलूपिंग की बात करें तो इंटरलूपिंग में हम कौन सी टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं, तो वो है हमारी नीटिंग। अब जब हम नीटिंग करते हैं, नीटिंग में हम ऐसे लूपिंग लूप्स बनाते हैं ना, उनमें से पास करते हैं अपने नेक दूसरे स्ट्रैंड को, तो इसलिए उसमें इस नीटिंग को ही हम अपनी इंटरलूपिंग टेक्निक बोलते हैं। फिर उसके बाद आती है हमारी इंटरमेशिंग। जो इंटरमेशिंग है वो हमारी नॉन वुवन टेक्निक है। कौन सी है भाई? नॉन वुवन। इसमें हम कोई बुनाई का इस्तेमाल नहीं करते। इसमें हम अपने जो हमारा फैब्रिक बनाने के लिए हम अपने जो हमारे यार्न होते हैं उनको इनमें डायरेक्ट, इनमें मतलब इसमें जो है हम डायरेक्ट ही यार्न से फैब्रिक बनाया जाता है। मतलब यार्न से फैब्रिक हम कैसे बनाएँगे? जैसे कि हम बहुत सारे जो हमारे ये यार्न Fibres होते हैं उनको पेस्ट कर, पेस्ट कर कर और एक दूसरे के साथ मतलब उनको पेस्टिंग कर दी जाती है और फिर एक लेयर तैयार करी जाती है, वो होती है हमारी इंटरमेशिंग टेक्निक्स। जैसे कि हम अपनी कार की गाड़ियों में हम अपने रग्स वगैरह में देख, रग जो हमारे रग होते हैं, जो कार की जो गाड़ी होती है, गाड़ी में जो हमारे रग्स बिछे होते हैं ना, उनमें जो उनको बनाने के लिए जो टेक्निक यूज़ होती है वो इंटरमेशिंग होती है। उसमें हम पहले सबसे एक अपना नीचे वाला सरफेस लेंगे, उसके ऊपर हम बहुत सारे जो हमारे Fibres होते हैं उनको पेस्ट कर देते हैं। और जो हमारे ये Fibres होते हैं वो लेंथ वाइज में ज़्यादा बड़े नहीं होते हैं, छोटे ही होते हैं वो लेंथ के अंदर, ठीक है। अब हमने एक नया वर्ड और देखा था यहाँ पर, ग्रे क्लोथ। ग्रे क्लोथ का क्या मतलब होता है? Unfinished cloth means unfinished cloth, अभी पूरा प्रॉपर तैयार नहीं हुआ होता है। मतलब आ, हमने बस उसको जो है एक आ, धागे से हमने उसको एक क्लोथ की फॉर्मेशन दी है, मतलब कि उसको हमने सिर्फ एक सिंपल कपड़ा बनाया है। अब उस कपड़े को हम उस पे और तरीके मतलब और मैं चीज़ें कर कर उसको और खूबसूरत इन्हांस करने की उसकी कोशिश करेंगे। जैसे हम उस पर डाइंग कर देंगे, फिर उस पर प्रिंटिंग करेंगे, डिज़ाइनिंग करेंगे। ये सारी चीज़ें करने के बाद जो हमारा Textile Fibre तैयार होता है। और जो ग्रे क्लोथ होता है वो सिर्फ एक फॉर्मेशन है किसी कपड़े की, उस पर हमारे अभी हमने कोई भी और टेक्निक्स का इस्तेमाल नहीं किया हुआ होता है। अब नेक्स्ट आता है हमारा डाइंग। अब हमने देखा जब हम ग्रे क्लोथ बना लेंगे तो हम उस पर फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, उस पर हम डाइंग करेंगे। डाइंग क्या होती है? It is a coloration of textile substrate for the purpose of improving the aesthetic features. जो उसके दिखने की एस्थेटिक मतलब वो दिखने में और भी ज़्यादा सुंदर दिखे तो हम डाइंग करते हैं। ये क्या है? Textile सबस्ट्रेट है, मतलब जो हमारा हमने अपना ग्रे क्लोथ बनाया है उसको हम क्या करेंगे, आ, कलर करेंगे, कलर कर कर हम और अपने जो हमारा ये ग्रे क्लोथ था उसकी जो एस्थेटिक फीचर्स है उनको इन्हांस करेंगे, उसको और सुंदर दिखाएँगे, दिखाने के लिए हम उसको डाइंग करते हैं। It is a chemical process. अब हम सभी जानते हैं कि हम अपने किसी भी कपड़े को डाइंग करवाते हैं तो वो केमिकली प्रोसेस से होती है, ठीक है। तो ये क्या है, it is a chemical process of applying colour to textile substrate like fibre, yarn, fabric और गारमेंट बाय यूजिंग नेचुरल और सिंथेटिक डाई। अब हम डाई नेचुरली भी कर सकते हैं और सिंथेटिक भी कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम पढ़ेंगे प्रिंटिंग के बारे में। देखो हमने अपना क्लोथ बना लिया, क्लोथ में हमने डाइंग कर ली, डाइंग करने के बाद हम क्या करेंगे, उस पर कुछ थोड़ा और उसको इम्प्रूव करेंगे ना, ताकि हमारे जो कस्टमर्स हों उनको और अच्छा लगे। तो अब हम उन, उस पर क्या करेंगे, प्रिंटिंग करेंगे। ये भी एक तरीके का केमिकल प्रोसेस है of applying design to the fabric for further enhancement of aesthetic features by using various techniques. अब प्रिंटिंग में क्या है, ये भी एक तरीके का केमिकल प्रोसेस है जो हम अप्लाई करते हैं अपने फैब्रिक पर, उस पर डिज़ाइन निकालने के लिए या फिर उसको और ज़्यादा सुंदर दिखाने के लिए, ठीक है। और हम अब प्रिंटिंग के लिए हम अपन जो है डिफरेंट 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 टेक्निक्स का से हम अपनी प्रिंटिंग करते हैं, ठीक है। फिर हमारी आती है फिनिशिंग। फिनिशिंग में क्या होगा, अब हम अपने हमने अपना कपड़ा तैयार कर लिया, कपड़े में हमने जो है डाइंग कर ली, डाइंग के बाद हम प्रिंटिंग कर रहे हैं। अब हम अपने प्रिंटिंग के बाद हम अपने कपड़े को फिनिशिंग देंगे। फिनिशिंग क्या होती है, फिनिशिंग में क्या होता है, ये फाइनल स्टेज है केमिकल और combination of mechanical and chemical process. क्या है ये, एक तो ये फाइनल स्टेज होगी फिनिशिंग, ये केमिकल भी हम जो फिनिशिंग है वो केमिकली भी कर सकते हैं या फिर मैकेनिकल और केमिकल दोनों तरीकों से कर सकते हैं। To make the fabric ready for the particular intended end use, ठीक है। Thus the fabric is Thus, the fabric is referred as a finished fabric ready for the product conversion operations like apparel, home furnishing and industrial product. क्या है, अब हम फिनिशिंग के अंदर जो हमारा फिनिशिंग है ये फाइनल स्टेज है, केमिकल हम फाइनल स्टेज होगी। इसमें हम केमिकल भी केमिकली भी हम अपने कपड़े को जो है जो हमारा यस कपड़ा है हमारा, उसको हम क्लॉथ है जो, उसको हम फाइनल स्टेज हो गई है हमारी, एक तो हमारी उसकी हमारी फाइनल स्टेज हो गई है, इसको हम केमिकली भी कर सकते हैं और हम इसको जो है मैकेनिकल तरीके से भी कर सकते हैं और केमिकल दोनों तरीक़ों से कर सकते हैं। इसमें अब जब हम अपने इसको फिनिशिंग करने के बाद हम अब हमारा जो फैब्रिक होगा वो रेडी हो जाएगा for for the product conversion operations like apparel home furnishing. अब हम पे डिपेंड करता है कि हम उस कपड़े का क्या यूज़ करते हैं। चाहे तो हम उससे हम अपने क्लोथ्स बनाएँगे, ठीक है, हम अपने गारमेंट स्टिच कर सकते हैं, या फिर हम उसको अपने होम फर्निशिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर किसी भी इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स के लिए हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। So thank you for watching my videos. यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें, और ऐसे ही मैं आपको clothing and textile की, ह्यूमन एंड डेवलपमेंट की, फूड एंड न्यूट्रिशन की, एक्सटेंशन एजुकेशन की, ऐसे ही मैं आपको सीरीज़ प्रोवाइड करती रहूँगी। Please support me.